जय हिंद, वंदे मातरम। Sabhako shiksha यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की इस क्लास में बिहार पुलिस के लिए संविधान के टॉप 50 प्रश्न देखेंगे। ये सभी प्रश्न जो है आपका मोस्ट इम्पोर्टेंट और सेलेक्टेड क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन जो है बार-बार एग्जाम में पूछे गए प्रश्न है। तो ये क्लास आप लोग पूरा जरूर देखिएगा और क्लास के लास्ट में आप बताइएगा कि आपने इन 50 प्रश्नों में कितने प्रश्न सही किए। चलिए बिना देर किए हुए क्लास को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला, भारत के राष्ट्रपति को उसके कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व किस प्रकार पद से हटाया जा सकता है? तो भारत के राष्ट्रपति को उसके कार्यकाल की समाप्ति से पहले जो है उस पर महाभियोग लगाकर हटाया जा सकता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू, संविधान के किस अनुच्छेद में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग किया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के तीन में जो है मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग किया गया है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन, भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होता है? तो भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी जो है भारत का महान्यायवादी होता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। और ये सभी प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप लोगों के एग्जाम में जरूर देखने को मिलेंगे। तो इस क्लास को आप लोग पूरा जरूर देखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार, भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने का अधिकार किसे प्राप्त है? तो भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने का अधिकार जो है भारत के संसद को है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पाँच, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत धन विधेयक को परिभाषित किया गया है? तो संविधान के अनुच्छेद 110 के अंतर्गत जो है धन विधेयक को परिभाषित किया गया है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः, अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत राष्ट्रपति पर महाभियोग संसद के किस सदन द्वारा प्रारंभ किया जा सकता है? तो अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत जो है राष्ट्रपति पर महाभियोग संसद के किसी भी सदन के द्वारा आरंभ किया जा सकता है, यानी कि राज्यसभा या लोकसभा किसी में जो है राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया शुरू की जा सकती है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो राज्यसभा का सभापति जो है उपराष्ट्रपति होता है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ, भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु कितने वर्ष होनी चाहिए? तो भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु जो है 25 वर्ष होनी चाहिए। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। यदि भारत का राष्ट्रपति बनने की बात करें तो भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम उम्र 35 वर्ष, उपराष्ट्रपति बनने के लिए भी 35 वर्ष होनी चाहिए। राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए 30 वर्ष और जो है लोकसभा का सदस्य बनने के लिए 25 वर्ष और प्रधानमंत्री बनने के लिए 25 वर्ष और ग्राम प्रधान बनने के लिए जो है 21 वर्ष। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसे आप लोग को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ, भारत का राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसको संबोधित करके देता है? तो भारत का राष्ट्रपति जो है अपना त्याग पत्र उपराष्ट्रपति को संबोधित करके देता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस, केंद्र सरकार का प्रमुख कौन होता है? तो केंद्र सरकार का प्रमुख जो है प्रधानमंत्री होते हैं। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या जो है पाँच सौ बावन हो सकती है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह, भारत के मूल संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां थी? तो भारत के मूल संविधान में जो है कुल आठ अनुसूचियां थी। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह, मूल संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और कितनी अनुसूचियां थीं? तो मूल संविधान में जो है तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां थी। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? तो उद्देशिका को जो है, उद्देशिका को जो है संविधान का आत्मा कहा जाता है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, किस संशोधन के द्वारा जो है भारतीय संविधान की उद्देशिका में संशोधन किया गया था? तो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जो है उद्देशिका यानी कि प्रस्तावना में संशोधन किया गया था। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह, भारतीय संविधान किस प्रकार की नागरिकता प्रदान करता है? तो भारतीय संविधान जो है एकल नागरिकता प्रदान करता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारतीय संविधान में एकल नागरिकता क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारतीय संविधान में एकल नागरिकता का प्रावधान किस देश से लिया गया है? तो भारतीय संविधान में जो है एकल नागरिकता का प्रावधान ये ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अस्पृश्यता का उन्मूलन किया गया है? तो संविधान के अनुच्छेद सत्रह के अंतर्गत जो है अस्पृश्यता यानी कि छुआछूत का उन्मूलन किया गया है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में कौन सा अनुच्छेद जो है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है? तो अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा से संबंधित अनुच्छेद जो है अनुच्छेद इक्यावन है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी है? तो राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए जो है न्यूनतम आयु तीस वर्ष होनी चाहिए। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। और लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम उम्र पच्चीस वर्ष, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति बनने के लिए पैंतीस वर्ष और प्रधानमंत्री बनने के लिए पच्चीस वर्ष। तो ये भी पॉइंट आप लोग को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, संसद के किस सदन का अध्यक्ष उसका सदस्य नहीं होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, राज्यसभा का। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस, लोकसभा चुनाव में निर्वाचित होने के लिए किसी व्यक्ति की न्यूनतम आयु कितनी निर्धारित की गई है? तो लोकसभा चुनाव में निर्वाचित होने के लिए किसी व्यक्ति की न्यूनतम आयु जो है पच्चीस वर्ष निर्धारित की गई है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेईस, लोकसभा की वर्तमान सदस्य संख्या कितनी है? तो लोकसभा की वर्तमान सदस्य संख्या जो है पाँच सौ तिरालीस है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। पहले ये संख्या जो थी पाँच सौ पैंतालीस थी, लेकिन जो है दो एंग्लो इंडियन का पद को समाप्त कर दिया गया है तो अब पाँच सौ तिरालीस हो गया है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौबीस, संसदीय व्यवस्था में शून्यकाल किस देश की देन है? तो संसदीय व्यवस्था में शून्यकाल जो है भारत की देन है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25, संसद की कार्यवाही का प्रथम घंटा क्या कहलाता है? तो संसद की कार्यवाही का प्रथम घंटा जो है प्रश्नकाल कहलाता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति जो है भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27, संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था? तो संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। अगर आपसे पूछा जाए कि संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था, तो अस्थायी अध्यक्ष जो है डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को चुना गया था। तो इसे भी आप लोग को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28, भारतीय संविधान के निर्माण काल में संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए थे? तो भारतीय संविधान के निर्माण काल में जो है संविधान सभा के कुल 12 अधिवेशन हुए थे। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों का प्रावधान किस देश के संविधान से प्रेरित है? तो भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों का प्रावधान जो है रूस के संविधान से प्रेरित है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30, भारतीय संविधान में किस प्रकार की शासन प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो भारतीय संविधान में जो है संसदात्मक शासन प्रणाली की व्यवस्था की गई है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31, नीति निर्देशक तत्वों तथा मूल अधिकारों को संविधान की आत्मा किसने कहा है? तो नीति निर्देशक तत्वों तथा मूल अधिकारों को जो है ग्रेनविल ऑस्टिन ने संविधान की आत्मा कहा है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 32, संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत होगा। तो संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत जो है राज्यों का संघ होगा। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33, भारतीय संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो भारतीय संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार जो थे वो सर बी एन राव थे। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौंतीस, भारत का संविधान कब स्वीकार किया गया? तो भारत का संविधान जो है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में स्वीकार किया गया। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंतीस, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है? तो भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार जो है रूस के संविधान से लिया गया है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छत्तीस, भारत में न्यायिक पुनरावलोकन की संकल्पना किस देश के संविधान से ली गई है? तो भारत में न्यायिक पुनरावलोकन की संकल्पना जो है संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से ली गई है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतीस, भारत के संविधान में सम्मिलित आपातकालीन उपबंध किस देश के संविधान से प्रेरित है? तो भारत के संविधान में सम्मिलित जो है आपातकालीन उपबंध ये जर्मनी के संविधान से प्रेरित है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तीस, भाषाई आधार पर भारत में सर्वप्रथम किस राज्य का गठन किया गया था? तो भाषा के आधार पर जो है भारत में सर्वप्रथम आंध्र प्रदेश राज्य का गठन किया गया था। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतालीस, भारत से बाहर लगातार कितने वर्षों तक रहने पर भारतीय नागरिकता समाप्त कर दी जाएगी? तो जो है भारत से जो है सात वर्ष लगातार बाहर रहने पर भारतीय नागरिकता समाप्त कर दी जाएगी। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चालीस, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विधि के समक्ष समता के अधिकार से संबंधित है? तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद चौदह जो है ये विधि के समक्ष समता के अधिकार से संबंधित है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतालीस, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के मूल अधिकारों का प्रावधान किया गया है? तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 में जो है वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के मूल अधिकारों का प्रावधान किया गया है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बयालीस, मौलिक अधिकारों का संरक्षक कौन है? तो मौलिक अधिकारों का संरक्षक जो है न्यायपालिका है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरालीस, व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के लिए कौन सी याचिका दायर की जा सकती है? तो व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के लिए जो है बंदी प्रत्यक्षीकरण दायर की जा सकती है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौवालीस, भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्य उल्लेखित है? तो भारतीय संविधान के भाग चार ए में जो है मौलिक कर्तव्य उल्लेखित है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, भारत के राष्ट्रपति चुनाव में उत्पन्न विवाद का निपटारा कौन करता है? तो भारत के राष्ट्रपति चुनाव में उत्पन्न विवाद का निपटारा जो है सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट करता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियालीस, प्रधानमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति जो है राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, संसदीय शासन व्यवस्था में वास्तविक कार्यपालिका शक्ति किसके अधीन होती है? तो संसदीय शासन व्यवस्था में जो है वास्तविक कार्यपालिका शक्ति प्रधानमंत्री के अधीन होती है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, भारत सरकार को कानूनी विषयों पर परामर्श कौन देता है? तो भारत सरकार को जो है कानूनी विषयों पर परामर्श महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया देता है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनचास, लोकसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसे सौंपता है? तो लोकसभा अध्यक्ष जो है अपना त्याग पत्र लोकसभा उपाध्यक्ष को सौंपता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचास, राज्यसभा की अधिकतम निर्धारित सदस्य संख्या कितनी है? तो राज्यसभा की अधिकतम निर्धारित सदस्य संख्या जो है 250 है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। और यह क्लास का अंतिम प्रश्न था। आप लोगों को ये क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, और आपने 50 प्रश्नों में से कितने प्रश्न सही किए यह भी कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।